स्वागत है News Bihar में आपका। बिहार में ढाई साल महागठबंधन की सरकार चली, उसके बाद एक दिन नीतीश कुमार जी की अंतरात्मा जाग गई और जागने के बाद उन्होंने इस्तीफा दे दिया। इस्तीफा देने के बाद जब वो एनडीए में शामिल हुए और एनडीए में शामिल होने के बाद पहली बार प्रधानमंत्री Narendra Modi बिहार दौरे पर आएंगे। वो इसलिए आएंगे क्योंकि पटना यूनिवर्सिटी शताब्दी समारोह मना रहा है। अभी हम पटना कॉलेज में हैं और गठबंधन में, एनडीए गठबंधन में शामिल होने के बाद नीतीश कुमार के पहली बार प्रधानमंत्री Narendra Modi आएंगे, पटना में पहली बार कदम रखेंगे। तो देखना बड़ा लाजमी होगा कि किस तरीके से उन्हें welcome किया जाता है और ख़ास तौर पे पॉलिटिकल सरगर्मी किस तरह की रहती है। अभी हम पटना कॉलेज में हैं। इस कॉलेज को दुल्हन की तरह सजा दिया गया है। लाइट्स आप देख सकते हैं मेरे चारों तरफ, बिल्कुल सजावट चारों तरफ दिख रही है। ये कॉलेज सराबोर है रोशनी में। हम अभी रात में यहाँ से लाइव इसलिए हो गए हैं क्योंकि हमें ये लाइटिंग्स दिखानी थी आपको। बहुत तरह के कयास लगाए जा रहे हैं। कुछ लोगों का कहना है कि Narendra Modi जी यहीं आकर लैंड करेंगे हेलीकॉप्टर से अपने, और फिर इसी गैलरी से होते हुए पटना साइंस कॉलेज में जाएंगे, जहां मुख्य आयोजन हो रहा है, जहां पे मेन जो इवेंट होगा वो वहीं होगा। आइए हम आपको ले चलते हैं और दिखाते हैं किस तरह की तैयारी की। एक बात बता दूं आपको पहले कि हम जिस जगह चल रहे हैं लगातार, ये भी जो जगह बना हुआ है ज़मीन, ये जो रोड बना हुआ है ये भी ताज़ा बना हुआ है, ताज़ा मरम्मत हुआ है इस पूरे रोड का। शायद Narendra Modi की वजह से, उनके आने की वजह से शायद पटना कॉलेज का ये जो भी जीर्णोद्धार हो जाए। मगर ये वो दीवार है, ये वो पैसेज है जिससे होते हुए आप पटना कॉलेज से पटना यूनिवर्सिटी की तरफ जाते हैं, साइंस कॉलेज की तरफ जाते हैं। ये देख लीजिए, दीवारों पर कलाकृति की गई है। Narendra Modi जी यहीं से होते हुए गुजरेंगे और इन सब का लुत्फ उठाएंगे, समझेंगे किस तरह के बिहार की कलाकृतियां हैं। और देख लीजिए यहाँ पे तो मुझे लगता है शायद ये Narendra Modi जी की ही तस्वीर है जिन्होंने बनाने का प्रयास किया है। बहुत हद तक उन, उनसे मिलता जुलता ही तस्वीर बनाया है। नीचे आप देख सकते हैं, मुझे कहीं ना कहीं मिथिला पेंटिंग्स में जिस तरीके से होता है, और कमल खिला हुआ है। सबसे बड़ी बात कि कमल खिला हुआ है, पटना यूनिवर्सिटी में कमल खिल गया है, Narendra Modi जी आ रहे हैं। ये, ये जो दिन भर कौतूहल का विषय बनने जा रहा है, ये बाघ है, शेर है या गौ माता है, कंफ्यूज मत होइएगा, हम आपको बता देते हैं।
ये वो गियर आइकॉन्स हैं जो मेक इन इंडिया का लोगो जिनके तहत बनाया गया था। ये बाघ ही हैं और ये मेक इन इंडिया के लोगो हैं, मैस्कॉट हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक बार और देख लीजिए, Narendra Modi जी एक बार फिर से आ गए हैं, डबल रोल में है, जुड़वा है, जुड़वा टू है ये, और ये साथ में कमल अपने लेके घूम रहे हैं लगातार। आगे बढ़ते हैं, हम चलते हैं साइंस कॉलेज की तरफ, जिस तरफ मुख्य जो आयोजन है जो होने वाला है और मुख्य इवेंट वहीं होगा। चलिए आप हमारे साथ लगातार बने रहिए और हम चलते हैं उस तरफ। है क्या सर लग रहा है कि मैंने मार के लाश लटक दिया। यहाँ आप देख सकते हैं जिस गैलरी से हम होकर गुजर रहे हैं पटना यूनिवर्सिटी की तरफ, पटना कॉलेज से, उस बीच में Narendra Modi जी की एकदम जीवंत ग्रेफिटी बनाई गई है। मुझे लगता है शायद ये बात भी कर ले। सर क्या प्लान है पटना आने का? अभी नहीं बोलेंगे, आएंगे तब बताएंगे कि क्या क्या पटना को देने वाले। अच्छा एक चीज़ और पूछ लेते हैं, सबसे जरूरी बात सर, पिछली बार तो बहुत सारी अनाउंसमेंट आपने की थी, इस बार क्या देने वाले हैं बिहार? कुछ नहीं बोलेंगे। चलिए आगे देखते हैं क्या क्या तैयारियां की हैं पटना यूनिवर्सिटी, किस तरीके से प्रधानमंत्री Narendra Modi को बुलाना चाहता है, उनको welcome करना चाहता है। देख सकते हैं आप जो लगातार हम घूम रहे हैं जिस रोड से, उसमें ये बने हुए हैं, कलाकृतियाँ लगातार बनी हुई हैं। गौतम बुद्ध हैं, मेक इन इंडिया का लोगो बना हुआ है, कमल खिल रहा है हर जगह, कमल खिल रहा है। ढाई साल बाद नितीश कुमार की अंतरात्मा जागी है और उसके बाद वो आ गए हैं एनडीए गठबंधन में, उसके बाद से कमल खिलता जा रहा है। जी इस साइड भी आइए, बिल्कुल देख लीजिए, ये चिर प्रतीत मिथिला पेंटिंग जो हमारे यहाँ बनती हैं वो है। और इधर देख लीजिए, ये तो मुझे समझ में नहीं आ रहा है शायद कौन है, ये कलाकृति मुझे समझ नहीं आ रही है, मगर शायद आप लोग समझ पाएँ। जिस भी कलाकार ने बनाया है बहुत नायाब बनाया है। त्रिशूल तो दिख रहा है और कमल भी खिला हुआ है। कमल ढाई साल बाद फिर से पटना यूनिवर्सिटी में खिल गया है। Thanks to नितीश कुमार और एनडीए गवर्नमेंट, कमल फिर से खिल चुका है। और सबसे बड़ी बात, रिश्तों में पड़ी गांठ अब शायद खुल गई है। अब नितीश कुमार और Narendra Modi एक मंच पे होंगे। इस दोस्ती की एक कुर्बानी भी है, कुर्बानी लालू यादव चढ़ गए हैं। इस बार फिर उन्हें न्योता दिया गया है, मगर न्योता तो एलमुनी के तौर पे ही मिला है, स्टूडेंट्स के, एक्स स्टूडेंट के तौर पे मिला है। तो क्या Lalu Prasad Yadav मंच से नीचे बैठना पसंद करेंगे? सबसे बड़ी बात तो यही है।
जब उन्हें बुलाया जाएगा और बुलाकर उन्हें स्टूडेंट के तौर पर जब Narendra Modi और नीतीश कुमार मंच पर बैठेंगे तो क्या Lalu Prasad Yadav मंच के नीचे बैठना पसंद करेंगे? पिछली बार भी आपको बता दें, जब महागठबंधन की सरकार थी तब भी जब प्रकाश पर्व हुआ था उसमें Narendra Modi जी और नीतीश कुमार मंच पर बैठे थे और Lalu Prasad Yadav को ज़मीन पर बैठना पड़ा था। हालांकि पिछली बार उन्हें पता नहीं था कि उन्हें ज़मीन पर बैठना पड़ेगा कि नहीं, मगर इस बार तो उन्हें हंड्रेड परसेंट पता है कि उन्हें ज़मीन पे ही बैठाया जाएगा। तो ऐसे में क्या वो यहाँ आएंगे या नहीं आएंगे, ये अपने आप में एक सवाल है जिस सवाल का जवाब अभी तक किसी को पता नहीं है। दूसरी ओर एक और सवाल है, एक बड़ा सवाल ये है कि हर बार की तरह Narendra Modi जी आएंगे और बड़ी-बड़ी योजनाओं को शिलान्यास करके लोगों को बोलेंगे कि भैया ये दे देते हैं, वो दे देते हैं। पर सबसे बड़ी बात है कि पिछली बार की योजनाओं में जो उन्होंने अनाउंसमेंट किया था वो तो अभी तक मिला नहीं है, तो क्या इस बार मिलेगा? क्या बिहार के लोग फिर से इस बार सुनेंगे? लालू यादव की एक ट्वीट की बात को जो कहा था उन्होंने चुनाव के समय में, बहेलिया आएगा दाना डालेगा जाल में फंसना नहीं। लालू यादव चाहेंगे कि वो फिर से रिपीट करें, मगर सबसे बड़ी बात, एनडीए गठबंधन बिहार में पुनः स्थापित हो चुकी है। नीतीश कुमार की अंतरात्मा जाग गई है एकाएक, और जागने के बाद अब वो Narendra Modi जी के साथ हैं और Narendra Modi जी के स्वागत के लिए ये सारी तैयारियां की गई हैं। News Bihar आपको एक्सक्लूसिव फुटेज दिखा रहा है कैसे तैयारियां की गई हैं, कलाकृतियां। ये जो रास्ता आप देख रहे हैं ये, ये एकदम बना हुआ है हाल फिलहाल का। साफ आप देख सकते हैं, देख के समझ में आ रहा है कि ये जो टार बिछाया गया है ये एकदम ताज़ा टार है और इसी को बनाने में एक दिन का समय लगा है। अब सबसे बड़ी बात ये है, स्टूडेंट से भी पूछेंगे, जानेंगे कि भैया यहाँ क्या व्यवस्था हमेशा ऐसे ही रहती है या Narendra Modi जी के आने की वजह से ये व्यवस्थाएं ऐसी की गई हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, अभी बहुत लंबा सफ़र है, तय करना है और पहुंचना है मेन इवेंट जहां पे होगा साइंस कॉलेज के कैंपस में। चलिए उसी कैंपस में चलते हैं। जी जी, बीच बीच में ये भी दिखाते रहिए क्योंकि ये भी ज़रूरी है। बहुत मेहनत करके स्टूडेंट्स ने बनाया है। Narendra Modi जी खुश हो जाएंगे तो हो सकता है इस बार बिहार पैकेज मिल जाए, विशेष राज्य का दर्जा मिल जाए। ये चिड़िया भी ट्विटर की चिड़ियाएँ हैं, चहचहा रही हैं, पूछ रही हैं Narendra Modi जी आओगे तो कुछ लेकर भी आओगे। हमारे यहाँ रिवाज है, देखिए मेरी तरफ कीजिए कैमरा, मैं बताता हूँ आपको। हमारे यहाँ बिहार में एक रिवाज है, जब भी हम जाते हैं किसी के यहाँ ना, तो जानते हैं हम क्या करते हैं, कुछ लेके जाते हैं, बतासा ही ले लेते हैं। देखते हैं Narendra Modi जी लेकर आते हैं कुछ कि नहीं। सबसे बड़ी बात, लेकर तो वो आते हैं मगर डब्बा खाली निकलता है। इस बार डब्बे में कुछ होगा कि नहीं होगा बिहार के लोग जानना चाहेंगे। और सबसे बड़ी बात, Lalu Prasad Yadav एक भी मौका छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि पिछली बार के वादे उनको याद हैं। पिछली बार जो उन्हें मंच से नीचे बिठाया गया था उन्हें याद है। इस बार उनको मंच में बैठने के लिए आमंत्रित नहीं किया गया, ये भी उन्हें याद है। आते हैं कि नहीं आते हैं ये तो बड़ी बात है लालू यादव, मगर वो ट्वीट जरूर करेंगे और सवाल जरूर पूछेंगे। एक, एक तरफ आपको फिर से दिखा दें, स्वच्छ भारत अभियान का ये बनाया गया है पूरी कलाकृति। पहले शौचालय फिर देवालय, स्वच्छ भारत स्वस्थ भारत। जी हाँ बिल्कुल, पहले शौचालय बनना चाहिए उसके बाद देवालय बनना चाहिए। ये पहले से चला रहा है, चार सालों से पहले इसी देश में ट्वीट किया था एक बड़े नेता ने, जब कांग्रेस की सरकार थी तो ज़बरदस्त खिंचाई हुई थी उनकी कि सर आपने ऐसा कैसे ट्वीट कर दिया। अब जब ये स्वयं लेकर, जब स्वयं लेकर एनडीए की सरकार में भी लगातार Narendra Modi जी ये बात कह रहे हैं कि शौचालय बनना चाहिए, शौचालय बनने के बाद ही जो समस्याएं हैं इस देश की कम हो जाएंगी। पर खैर देखते हैं होता है कि नहीं कम। आगे बढ़ते हैं, चलिए घूमते हैं, देखते हैं। एक और कलाकृति है, मुझे समझ नहीं आ रहा है ये भी क्या है, मगर कहीं ना कहीं एक फूल मुझे जो लगता है जो शायद कमल है वो खिलता दिख रहा है यहाँ भी। कोई यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हैं लगातार हमारे साथ घूम रहे हैं, क्योंकि ये ये पूरा एरिया ही स्टूडेंट्स का है और लगातार बच्चे घूमते रहते हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, शाम में टहलने निकल जाते हैं, तफरी करने निकल जाते हैं, अलग अलग पॉलिटिकल माइंडसेट्स के होते हैं। अभी एक भाई साहब बोल भी रहे थे कि किस पार्टी से आप लोग हैं, मतलब <laughs> पत्रकारों से भी पूछा जा रहा है किस पार्टी के हैं, हम तो पूछ नहीं रहे किसी से कि आप किस पार्टी के हैं। मगर खैर चलिए, पत्रकारिता का इतना स्तर गिर चुका है, आज सभी लोग बड़े बड़े मीडिया हाउसेस बिक चुके हैं, तो कहीं ना कहीं उसका जो दंश है हमें भी झेलना होगा और उसके लिए हम तैयार भी हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, जायजा लेते हैं कि भाई Narendra Modi जी जब आएंगे तो क्या लेकर आएंगे बिहार को, क्योंकि हमारे यहाँ देव माने जो आते हैं लोग उनको भगवान माना जाता है, अतिथियों को, तो अतिथि लेकर भी कुछ आते हैं, बतासा ही लेकर आते हैं। देखते हैं Narendra Modi जी क्या लेकर आते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। पटना कॉलेज से होते हुए पटना यूनिवर्सिटी की तरफ हम बढ़ रहे हैं और आपको यही वो गैलरी है जहाँ से होते हुए Narendra Modi जी इंटर करेंगे इस यूनिवर्सिटी में। और आइए देखते हैं यहाँ क्या तैयारियाँ की हैं, किस तरीके से लाइटिंग की व्यवस्था की गई है। देखिए गार्ड साहब बैठे हुए हैं और ये सुरक्षा की व्यवस्था तो यहाँ लगातार बनी हुई है, ये दिख रहा है साफ तौर पे। मगर हाँ, हम ये देख लेते हैं किस तरह की तैयारियाँ की गई हैं, क्या Narendra Modi जी को welcome करने के लिए पटना यूनिवर्सिटी कितनी तैयार है। जी रात में पेंट चल रहा है, चलिए आइए आइए, देखिए दिन रात कार्यक्रम चल रहा है। पटना तो लगातार प्यार दे रहा है Narendra Modi जी को, अब ये देखना है कि Narendra Modi जी हमें कितना प्यार देते हैं। कहा जाता है कि जब भी कोई आता है अतिथि तो उसका स्वागत तो पटना और बिहार के लोग जमकर करते हैं, मगर अतिथि भी तो कम से कम बतासा लेकर आए। इस बार कौन सा बतासा लेकर आते हैं ये देखना है। देखिए सर, देख लीजिए, रात भर जाग जाग के पटना किस तरह से पलके बिछाकर अपने प्रधानमंत्री का इंतज़ार कर रहा है। पटना यूनिवर्सिटी के कैंपस में लगातार काम चल रहा है, लाइट की व्यवस्था की जा रही है, ये भाई लोग काम कर रहे हैं, देखिए पेंट की व्यवस्था की जा रही है। सर सड़क भी तो लगता है नया ही बना है, कल बना है ना सड़क, कल बना है। आप सर काम करवा रहे हैं यहाँ पे क्या?
जी जी, हम काम करवा रहे हैं।
जी आपका नाम क्या हुआ सर?
मेरा नाम पप्पू कुमार सिंह हुआ।
सर एक बात पूछें, बुरा नहीं मानिएगा ना, कि सड़क कल का है बना,
ज़रूर।
जैसे पहले से भी बना हुआ था।
पहले से बना हुआ था, तो Narendra Modi जी को धक्का करना लग जाए, ठोकर ना लग जाए इसलिए।
जी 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 पहले से भी ये नहीं ऐसा ऐसा कुछ नहीं है थोड़ा सा इसका रंग रोहन हो रहा है और इसकी सफ़ाई है।
अच्छा सुने हेलीकॉप्टर वेलीकॉप्टर भी आ रहा है, ऐसा कुछ खबर लगा कि नहीं आपको?
हाँ जी। हेलीकॉप्टर भी आ रहा है।
आ रहा है हेलीकॉप्टर, जी जी हेलीकॉप्टर आ रहा है।
जी जी जी।
अच्छा ये जो आप लोग पेंट कर रहे हैं कितने दिन बाद हो रहा है सर, आइडिया है कुछ?
जी जी। इसके बारे में नहीं कुछ जानकारी।
चलिए आइडिया नहीं है इसके बारे में। आइए इधर पूछते हैं, क्या भैया क्यों पेंट कर रहे हैं?
बस पैसा के लिए कर रहे हैं।
पैसा के लिए कर रहे हैं? नहीं, हम सोचे कि Narendra Modi जी आ रहे हैं तो हो सकता है कुछ आपको अंतरात्मा जाग गई हो, जैसे नितीश जी की जाग गई थी कि भाई मोरा पिया घर आया है।
नहीं ऐसा कुछ नहीं है।
नहीं है। ये तो पुजारा जो आप करवा रहे हैं ये कितने दिन बाद हो रहा है सर, कुछ आइडिया है?
नहीं इसके लिए तो कुछ आइडिया नहीं है सर।
नहीं आइडिया है। अच्छा कितने देर में कर दीजिएगा?
बस हम लोग काम कर रहे हैं सर।
देखिए बहुत सारा जगह बाकी रह गया है, कितना समय लगाइएगा?
बस कर ही रहे हैं। कल फाइनल हो जाएगा।
कल फाइनल हो जाएगा ना? देख लीजिएगा, पिछले बार में नितीश जी न्योता दे के धोखा दे दिया, तब की बार नहीं ना गड़बड़ाएगा कुछ?
नहीं अभी तो नहीं होगा सर अभी तो फाइनल हो जाएगा।
जी इस बार नहीं होगा धोखा, इस बार सब कुछ टाइट रहेगा। रात भर काम कर रहे हैं ये लोग, आप देख सकते हैं मेरे पीछे लगातार ये लोग काम कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं। भाई Narendra Modi आ रहे हैं, इस देश के प्रधानमंत्री आ रहे हैं, क्यों ना सभी एक्साइटेड हैं, सभी चाहते हैं कि भैया प्रधानमंत्री जी को एक कोई कोई भी कमी नहीं हो। सड़क दोबारा बन गई है, एक एक इंच पे कलाकृतियां दिख रही हैं और सबसे बड़ी बात कि पेंट हो रहा है भाई, पेंट हो रहा है, दिवाली भी आ रहा है, Narendra Modi भी आ रहा है, सब आएगा। आएगा तो व्यवस्था थोड़ा टाइट होना चाहिए। इस देश के प्रधानमंत्री हैं। स्वच्छ भारत अभियान चारों तरफ दिख रहा है। आगे बढ़िए सर, आगे बढ़िए, चलिए चलिए विजय सिंह। <laughs> अब हम असली मुद्दे पर आ गए हैं। देखिए सर, इस देश में भ्रष्टाचार, अपराध, भूखमरी, बलात्कार कुछ मुद्दा नहीं है। मुद्दा सर एक ही है, गाय है सर, गौ माता है, हमारी माता है, आपकी माता है, Narendra Modi जी की माता है, नितीश जी की माता है, लालू जी की माता है, सबकी माता है, गाय माता है। इनके ऊपर जो राजनीति हुई है ना सर, मुझे लगता है कि बहुत जल्दी अन्य देशों में भी सारे मुद्दों को हटाकर गौ माता पे ही राजनीति शुरू कर दी जाएगी। और देखिए लगातार आप देख सकते हैं कि शौचालय हर जगह है, शौचालय शायद निर्माण भी चल रहा है साइड से, पता नहीं क्या हो रहा है। खैर जो भी हो, गौ माता देख लीजिए एक बार फिर से गौ माता आ गई हैं और ये गौ माता थोड़ी सफ़ेद सी हैं, बगल में फिर मिथिला की पेंटिंग्स दिख रही हैं। स्वच्छ भारत अभियान फिर से आ गया और सबसे बड़ी बात, अपना चिर परिचित कमल फिर से खिला हुआ है। पटना यूनिवर्सिटी में कमल खिल गया है, ढाई साल बाद ही सही, मगर ये कमल फिर से खिल चुका है। एनडीए की सरकार बिहार में पुनः स्थापित हो चुकी है, नितीश जी की अंतरात्मा जाग गई है। और गाय बछड़ों का देख लीजिए पेंटिंग, सबसे हिट, सबसे सुप्रसिद्ध है अभी का एजेंडा। गौ माता अगर आपके साथ हैं तो पूरा भारत आपके साथ है। अब सबसे बड़ी बात तो यही है कि सर, बहुत सारी बातें हुई थी, पिछली बार भी चुनाव हुआ था, Narendra Modi जी आए थे और आके उन्होंने कहा था कि बिहार को सवा लाख करोड़ का पैकेज देंगे। सर, सवा लाख करोड़ का पैकेज मिला तो नहीं अभी तक, और अब फिर दोबारा आप आ रहे हैं। तो सर ऐसा है कि पिछली बार जो वादा किया था वो तो लोग मांगेंगे ना कि कहीं ना कहीं से आप उपस्थित कीजिए। और दूसरी बात, सबसे बात कि बिहार सरकार में, बिहार में जब एनडीए की सरकार बन गई है तो सबसे बड़ी बात यह है कि विशेष राज्य का जो मुद्दा है वो कहीं ना कहीं गायब हो गया है। कोई उसकी चर्चा नहीं कर रहा है, ना पक्ष कर रहा है ना विपक्ष कर रहा है। ये ज़रूरी बहुत लाजमी होगा देखना कि जब यहाँ मंच सजेगा और एक साथ बिहार के सारे सूरमा, सारे दिग्गज होंगे, तो क्या कोई बोलता है उनसे कि प्रधानमंत्री जी बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दे दीजिए, ये जो यूनिवर्सिटीज़ हैं इनमें जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनका जीर्णोद्धार कीजिए। आप आज आ रहे हैं और आज व्यवस्थाएं की गई हैं आपके लिए, जब आप नहीं होते हैं तब कैसा होता है, कैसे पता चलेगा आपको? आप बोलते हैं कि मैं भारत के हर कोने-कोने में घूमकर स्वयं देखूंगा, भाई बिजनेसमैन हूँ, बनिया हूँ। आप घूम कर देखिएगा तो आपके आने से पहले सारी सड़कें बन जाएंगी, सब कुछ बन जाएगा, सब कुछ चकाचक हो जाएगा। मगर ये चकाचक चकाचौंध हमेशा इसी तरह नहीं रहती है, बहुत कुछ झेलना पड़ता है बच्चों को, स्टूडेंट्स को। यहाँ पे हर तरह की राजनीति और हर तरह की प्रॉब्लम्स हैं यहाँ पर, जो स्टूडेंट्स लगातार झेलते हैं, पढ़ने आते हैं मगर उन्हें ज़बरदस्ती राजनीति में ढकेल दिया जाता है। सुविधाएं नहीं हैं, सुविधाएं बहुत कम हैं। एक बड़े यूनिवर्सिटी में जिस तरह की सुविधाएं होनी चाहिए उस उनमें उसके हिसाब से ये कहीं आता ही नहीं है। चर्चा चल रही है कि यूजीसी के मापदंड पे जो कि पटना यूनिवर्सिटी कहीं नहीं आता है, इस बार Narendra Modi जी के आ जाने से शायद सांकेतिक तौर पर भी कोई हो सकता है कि दे दिया जाए। मगर मैं कह रहा हूं कि सर, जब सांकेतिक तौर पर दे देने से नहीं होगा, आपको इन यूनिवर्सिटीज़ में वो व्यवस्था करनी होगी कि हमारे बच्चे अच्छे से पढ़ सकें। और अभी हम जूलॉजी डिपार्टमेंट से होते हुए साइंस कॉलेज के आगे बढ़ रहे हैं। Narendra Modi जी यहाँ से होते हुए बिल्कुल जाएंगे, गुजरेंगे, लिमोजीन आएगी, हेलीकॉप्टर से शायद उतरेंगे पटना कॉलेज में और लिमोजीन से होते हुए इन्हीं गलियारों से जाएंगे। क्योंकि देखिए सड़कें जिस तरह से निर्मित हो गई हैं, मेरी बातों को पुख्ता कर रही हैं, सत्यापित कर रही हैं कि Narendra Modi जी इस गैलरी से होते हुए आगे बढ़ेंगे। जी देख लीजिए कितना सुंदर इस बिल्डिंग को सजाया गया है। एक अलग ही कहानी कह रहा है, एक अलग ही यूनिवर्सिटी की कहानी कह रहा है ये बिल्डिंग। अगर रोज़ आप आते होंगे, रोज़ देखते होंगे तो शायद आपको इस तरह की खूबसूरती यहाँ नहीं दिखती हो। जी अब आपको एक चीज़ दिखा देता हूँ, straight from the horse's mouth कहा जाता है, माने जीरो ग्राउंड रिपोर्ट अब आपको दिखाते हैं। पटना यूनिवर्सिटी के एक स्टूडेंट हमारे साथ हैं, हमारे छोटे भाई उज्जवल, उन्हें बुला लेते हैं बहुत तेज़ी से और उनसे पूछते हैं। उज्जवल जी,
जी सर।
ये बताइए कि क्या-क्या व्यवस्था है इस कॉलेज में सर?
व्यवस्था कुछ नहीं है सर, व्यवस्था बस बनाया गया है।
हम्म। जी,
मोदी जी को लेकर के व्यवस्था बनाई गई है।
तो माने ये समियाना है।
बिल्कुल, ये जितना पेंट पुचारा देख रहे हैं, ये बड़ी दुख की बात है कि इतनी अच्छी विरासत हमें मिली है। पटना कॉलेज के यूनिवर्सिटी, पटना यूनिवर्सिटी के जितने भी कॉलेज है वो सर बिहार की विरासत है। उनकी बिल्डिंग हो, उनके इतिहास हो, और उस इतिहास को इसके पहले अगर आप आते तो दुख होता कि किस स्थिति में, किस बदतर स्थिति में रखा जाता था।
ये एक बार फिर से देख लीजिए सर, ये जो ज़मीन है ये वो ज़मीन नहीं है जो दो तीन दिन पहले होगी, साफ दिख रहा है।
जी। बिल्कुल।
जरा जूम करके देखिए सर, छू कर देखिए, दर्शकों को तो छू नहीं पाएंगे, मैं छू के दिखा देता हूँ, जरा इधर लाइए मेरे हाथ को। ये देखिए सर, ये जो है अलकतरा, ये अलकतरा और टार जो है ये कहानी कह रहा है। देख लीजिए उधर बड़ी बड़ी मशीनें काम कर रही हैं, ट्रैक्टर घूम रहे हैं, बुलडोजर घूम रहे हैं, ये काम लगातार दिन रात चल रहा है। भैया अगर Narendra Modi जी आते भी हैं हमारे देश के प्रधानमंत्री, तो उनको वो सच्चाई तो नहीं दिख पाएगी जो सच्चाई यहाँ की रोज़ की है।
मुझे ऐसा लगता है कि राजनेताओं को, नेताओं को क्यों नहीं दिखता, या फिर जो दौरा करेंगे, कहा गया है कि वो पटना कॉलेज से, ग-, पटना कॉलेज के गलियारों से पटना साइंस कॉलेज तक आएंगे, तो वो जब चलेंगे तो उन्हें शायद महसूस हो कि ये जो, अ, अभी हाल फिलहाल रोड बनाया गया है उनकी तैयारी है। तो सारी बातों को समझते हुए भी पता नहीं क्यों एक्शन नहीं लिया जाता है। और मैं जी।
देखिए ऐसा है उज्जवल कि आप अभी स्टूडेंट हैं, इतना तो आप राजनीति नहीं है समझ पाइएगा, इसलिए आइए हम थोड़ा सिंप्लीफाई करके समझाते हैं आपको।
जी।
पिछली बार चुनाव आपको शायद याद होगा कि Narendra Modi जी जब आए थे तो उन्होंने बहुत तरह का प्रोमिसेस किया था बिहार की जनता को कि भैया ये दे देंगे, वो दे देंगे, फलाना दे देंगे, चिलाना ढिमकाना दे देंगे, मिला कुछ नहीं।
जी। हाँ।
और अब तो सरकार उनकी आ गई है बिहार में, भले बैकडोर से आ गए हों मगर आ गए हैं। अब वो लालू यादव, तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार को नहीं कोस सकते हैं।
हम्म।
अब नीतीश जी उनके साथ हैं, तो अब तो उन्हें जो मूलभूत सुविधाएं हैं वो लानी होंगी। एक यूनिवर्सिटी के तौर पर पटना यूनिवर्सिटी बहुत पीछे है, देश के बड़े बड़े यूनिवर्सिटी से में बहुत पीछे है, यूजीसी में कहीं रैंकिंग ही नहीं है इसका।
बिल्कुल। यूनिवर्सिटी के मापदंड पे कहीं नहीं आता सर, चाहे वो लाइब्रेरी की बात हो, फैकल्टी की बात हो, या फिर हॉस्टल का जो लफड़ा चलता है।
जी
आपको बता दें कि हॉस्टल के जो, अ, हॉस्टल की जो बातें हैं वो आप सुनिएगा तो किसी भी अभिभावक को ये दिल से निकलेगा नहीं कि वो अपने बच्चों को इसमें पढ़ाए। हॉस्टल के इतने सारे मामले हैं, कुछ दिन पहले ही इसमें, अ, बम विस्फोट भी हुए थे, मोदी जी आ रहे हैं, इन सारी चीज़ों को उन्हें फोकस करना चाहिए।
जी जी ऐसा है कि उज्जवल जी शायद आपको ये भी नहीं पता हो कि Narendra Modi जब आते हैं तो धमाका होता है, कहीं भी जाते हैं तो धमाका होता है।
हाँ।
पिछली बार भी जब वो आए थे पटना के गांधी मैदान में, सर आगे आ जाइए sir, please keep your pace, लड़खड़ाइए मत, Narendra Modi जी आ रहे हैं, नर्वस मत जाइए।
हाँ। हाँ।
पेशेंस बढ़ गया। देखिए सुनिए, ऐसा है कि पिछली बार जब आए थे Narendra Modi जी उज्जवल, तो हुमकार रैली हुई थी गांधी मैदान में, और हुमकार रैली से पहले तबड़तोड़ पाँच छः बम फट गया था।
जी जी सर, हम्म, पाँच सौ हुंकार हुआ था।
तो बस तो यही हुमकार है, Narendra Modi जी आ रहे हैं, बच्चे एक्साइटेड है, दिवाली में पटाखा ऐसे भी नहीं फोड़ने दिया जाएगा तो कहीं ना कहीं से तो लुका छुपा के फोड़बे करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और जगहों पर चलते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि तैयारियां जोर शोर से चल रही हैं। भाई प्रधानमंत्री आ रहे हैं देश के और सभी लोग एक्साइटेड, एक्साइटेड होना भी चाहिए। देखिए Narendra Modi अगर देश के प्रधानमंत्री हैं, हम सभी के प्रधानमंत्री हैं और अच्छा काम कर रहे हैं तो उनको अप्रिसिएशन मिलना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। ये देख लीजिए, ये समियाना पंडाल बनाया गया है, पता नहीं मोदी जी जाएंगे तो खोल के तो लेके चले ही जाएंगे लोग।
जैसे राहुल गांधी के रैली में कुर्सी लेके चले जाते हैं, वैसे खटिया और कुर्सी भी, और वैसे ही मोदी जी की रैली से ये सब जाएगा।
खटिया, खाट, खाट, खाट। अच्छा
ये जितनी लड़ियां देख रहे हैं ये सारे के सारे गायब हो जाएंगी।
जी, लड़ियाँ तो वैसे भी ज़रूरत नहीं है यहाँ, मुझे लगता है कि ज़रूरत उन सब चीज़ों का है, मूलभूत चीज़ों का, जिनसे एक यूनिवर्सिटी कंपाइल होती है, बनती है।
जी बिल्कुल। देखिए यही वो मंच है जहाँ से ये जो कल के परसों दिन का।
जी देख लीजिए, हम पहुंच गए हैं सीधा जगह पर, उस जगह पर जहां पर कार्यक्रम होने वाला है।
जी
हमारे पीछे वो सारी व्यवस्थाएं हैं, लगातार दिन रात लोग काम कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं और कहीं ना कहीं से इसे तैयार कर रहे हैं ताकि जब Narendra Modi जी यहाँ आए तो उन्हें कोई कमी नहीं दिखे। आइए देखिए, व्यवस्थापक भी यहाँ पर हैं और बहुत सारे लोग हैं जो काम दिन रात कर रहे हैं। देख रहे हैं आप, बड़े-बड़े मंच बनाए गए हैं और ये शायद वाटर प्रूफ पंडाल बोलते हैं इसको, वो है जी।
हाँ सर।
पिछले बार भी घपला हो जाता अगर वाटर प्रूफ पंडाल नहीं होता तो, बारिश तो हो गई थी पिछले बार भी, इसलिए इस बार भी, खैर पिछली बार तो, अ, प-, प्रकाश पर्व था और प्रकाश पर्व एक इमेज चमकाने का बहुत बढ़िया तरीका था बिहार सरकार के लिए और हमने चमकाया भी। ग्लोबली हमें अप्रिसिएट किया गया हमारे एफर्ट को, बिहार ने एक अच्छा नाम रोशन किया पूरे भारत में कि किस तरह की हॉस्पिटैलिटी हमने दी लोगों को, जो लोग हमारे यहाँ आए बाहर से, ख़ासतौर पे सिख भाइयों को, कनाडा, यूएस, कहाँ कहाँ से लोग आए और आके उन्होंने प्रकाश पर्व में सम्मिलित हुए। हालांकि प्रकाश पर्व में एक बड़ा कांड हुआ। कांड ये हुआ कि महागठबंधन की सरकार होने के बावजूद लालू यादव को मंच पर जगह नहीं दिया गया। और सही भैया ऐसा है कि अगर आप अंडर एस्टिमेट कर दीजिएगा Lalu Prasad Yadav के बिहार की राजनीति में तो बहुत कांड होता है उसके बाद। लालू यादव बिल्कुल खफा थे पिछली बार और इस बार फिर उनका नाम नहीं जोड़ा गया है, एलुमनी में नाम जोड़ दिया गया है, मंच पे कहीं उनका नाम नहीं है और इसको लेकर खफा तो होंगे ही, भले बता नहीं रहे। ट्वीट करेंगे बहुत जल्दी और ट्वीट करके वो बताएंगे कि क्या चल रहा है उनके दिमाग में। हालांकि सबसे बड़ी बात यह है कि हम ग्राउंड पे पहुंच गए हैं, ज़ीरो पे। यही वो व्यवस्था है, यही सारा मंच के, ये शायद मंच देखिए हमारे पीछे तैयार हो रहा है, दिन रात मेहनत करके लोग तैयारी कर रहे हैं इस मंच की और यहीं से संबोधन करेंगे Narendra Modi जी। जी सर बताइए।
जी
एक मिनट बंद कीजिए ना बता रहे हैं।
तो बताइए ना।
एसपी जी के लोग हैं पहले आप उनसे परमिशन लीजिए अलाउ करेंगे तब स्टेज में आइए।
अच्छा अच्छा, हाँ जी जी, तो ए, सर एसपीजी के लोगों को तो वहाँ होना चाहिए सर, वहीं अगर आप हमें रोकते तो हम रुक जाते, यहाँ आने के बाद कैसे अब रुक जाएं? रेडी है? तो ये वो जगह है जहाँ पर Narendra Modi जी आएंगे और उनके आने के साथ साथ बिहार के जितने भी वीआईपीस हैं वो सभी आएंगे। और ख़ास बात ये है कि ये सबसे एक्स्ट्रा सेंसिटिव जगह है और News Bihar आपको ज़बरदस्ती घुस के दिखा रहा है कि क्या व्यवस्था की गई है जो एक्स्ट्रा सेंसिटिव जगह है। हमसे रिक्वेस्ट किया लोगों ने, जो एसपीजी के कमांडोज थे, लगातार काम करवा रहे हैं। आप देख सकते हैं कि पीछे मेरे उ-, उ-, मत, मत दिखाई, मत दिखाई, कोई बात नहीं, सब लोगों ने देख लिया है। वो पीछे हमारे काम चल रहा है, स्टेज मंच जो है वो बन रहा है और बहुत सेंसिटिव एरिया है। ये जो पूरा डी है, उन्होंने हमें बताया कि जो पूरा डी है सर, इसमें किसी को घुसने का आदेश नहीं मिला है। सुबह से हम लोग धड़ल्ले से आए और घुस गए हैं, तो कोई बात नहीं, हमने उनसे माफ़ी मांग ली, उन्होंने भी हमसे माफ़ी मांग ली कि आपको लाइव हमने डिस्टर्ब कर दिया, कोई बात नहीं सर। लोगों की समस्याओं को समझना जरूरी है, हर कोई अपना काम कर रहा है, हम अपना काम करने आए हैं, हम दर्शकों को दिखाने आए हैं कि भैया उनके प्यारे प्रधानमंत्री जब आएंगे यहाँ तो किस तरह की व्यवस्थाएं इंतज़ार कर रही हैं उनका। इसी तरह देखते हुए अब हम बाहर निकलते हैं, सीधा अंदर बाहर, और, और लोगों से बात करेंगे, जानेंगे कि आखिर किस तरह की व्यवस्था की गई है, किस तरह से पटना अपनी नज़रें बिछाकर बैठा हुआ है प्रधानमंत्री Narendra Modi के इंतज़ार में। पटना यूनिवर्सिटी के साइंस कॉलेज में हम लोग बैठे हुए हैं, हमारे पीछे कन्वेंशन हॉल है, यहाँ भी Narendra Modi जी आएंगे। एक तरफ मंच बन रहा है, वाटरप्रूफ मंच, पंडाल पूरा, जिसमें कार्यक्रम पूरा होगा। रात दिन तैयारियां चल रही हैं, हर चीज़ की मुस्तैदी देखी जा रही है कि भैया कोई कमी ना रह जाए। एक और तोरण द्वार यहाँ बनाया गया है, इसी तरह के दो द्वार बनाए गए हैं, एक उस साइड भी है। जनरेटर की व्यवस्था की गई है, दिन रात जनरेटर चल रहे हैं। ये टीचर्स क्लब है, यहाँ भी शायद सामने प्रत्यक्षदर्शी बनेगा जब Narendra Modi जी यहाँ आएंगे तब। तो ये थी तैयारियाँ पटना यूनिवर्सिटी की, पटना कॉलेज की और साइंस कॉलेज की। प्रधानमंत्री Narendra Modi 14 तारीख को आ रहे हैं और आने के बाद इन्हीं जगहों पे लगातार वो, वो घूमेंगे, इस रास्ते से होते हुए आएंगे और सामने मंच पे चले जाएंगे। पीछे देख लीजिए लिखा हुआ है, मेरे पीछे लिखा हुआ है पीएमओ, और दो लोग यहाँ बैठे हुए हैं, लगातार चाक चौको बंद व्यवस्था की हुई है। आगे बढ़ते हैं, चलिए आपको अब बाहर क्यों ले चलते हैं, जिस तरह से हम आए थे उसी तरीके से अब बाहर निकलते हैं। आगे बढ़ते हैं तेज़ी से। और एक बात आपको बता दूं, जैसा मैंने पहले भी कहा है कि जब भी कोई अतिथि आता है हमारे यहाँ तो हम उनका स्वागत जम कर करते हैं, हर वो चीज़ इकट्ठा करके ला के देते हैं जिनसे हमारे अतिथि को अच्छा लगे। अब देखना ये है कि अतिथि क्या अपना धर्म निभाते हैं, क्या वो हमारे लिए इस बार कुछ लेकर आते हैं या बस वादों का पिटारा ही लेकर आएंगे, जैसे कि पिछली बार लेकर आए थे। इस बार कुछ इस बार अलग इसलिए भी है क्योंकि लालू यादव को as a student, ex student invite किया गया है। और लालू यादव चुप तो बैठेंगे नहीं, क्योंकि पिछली बार भी प्रकाश पर्व में उन्हें बिठा दिया गया था मंच के नीचे। और देखना बड़ा लाजमी होगा कल नहीं परसों, परसों जब Narendra Modi जी यहाँ होंगे, बिहार की राजनीति में एक बड़ा इवेंट होगा। मुख्यमंत्री नितीश कुमार और प्रधानमंत्री Narendra Modi दोनों एक साथ होंगे, एक मंच पर होंगे और लालू यादव को निमंत्रण दिया गया है कि वो सामने कुर्सी दर्शक दीर्घा में बैठें। अब ये देखना बड़ा लाजमी होगा कि मतलब होता क्या है असल में उस दिन। तो आज News Bihar में इतना ही, आपको इन तस्वीरों के साथ छोड़ देते हैं। ये जो मनोरम दृश्य है शायद रोज ना रहता हो। आज पटना यूनिवर्सिटी भी दुल्हन की तरह तैयार है। तो आप सभी ने देख लिया किस तरह की तैयारियां की गई हैं पटना यूनिवर्सिटी और साइंस कॉलेज और पटना कॉलेज में प्रधानमंत्री Narendra Modi के आने को लेकर। पूरी पटना, पूरा बिहार तैयार है अपने प्रधानमंत्री का स्वागत करने के लिए। हम सभी बहुत बड़ी हसरत भरी निगाहों से इंतज़ार कर रहे हैं अपने प्रधानमंत्री का कि वो आएंगे और बिहार के लिए कोई सौगात लेकर आएंगे। बिहार के लिए ना लाएँ तो कम से कम इस यूनिवर्सिटी के बच्चों के लिए कुछ ऐसा स्पेशल लेकर आएँ जिसकी वजह से इनकी पढ़ाई में आसानी हो और आगे चल के ये बच्चों को वो सुविधाएं मिल पाएँ जो बड़ी-बड़ी यूनिवर्सिटीज़ में मिलती हैं। पटना यूनिवर्सिटी कोई छोटा यूनिवर्सिटी नहीं है, मगर हाँ जिस तरह की सुविधाएं यहाँ कमी है सुविधाओं की, उसको लेकर बहुत हीन दृष्टि से देखा जाता है इस यूनिवर्सिटी को पूरे भारत में। हालांकि एक से एक शिक्षाविद को पैदा किया है इस यूनिवर्सिटी ने, एक से एक लोग हुए हैं यहाँ से जो यहाँ से बनकर आगे गए हैं और देश का में भारत का नाम, बिहार का नाम भी रोशन किया है। मगर जब Narendra Modi जी आ रहे हैं तो हम इतना तो ज़रूर उम्मीद करेंगे कि सर कुछ ऐसा अलग कीजिए जिनसे ये जो बच्चे हैं जो उम्मीद लगाए हुए हैं कि प्रधानमंत्री मोदी जी आएंगे तो कुछ ना कुछ नया होगा। तो इन्हीं उम्मीदों के साथ और इसी चकाचौंध के साथ आपको आज हम छोड़ते हैं News Bihar में। आज आपसे विदा लेते हैं, फिर कभी लाइव होंगे आपके साथ किसी अलग माहौल में, किसी अलग मुद्दे पर। और तब तक आप चैन से आराम कीजिए और हमारे लिए इतना ही कहूँगा, News Bihar कसम से बिहारी है।